दीपेश सावंत, सैमुअल मिरांडा, सिद्धार्थ पिठानी, नीरज कुक, ये चार लोग सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है sushant singh rajput के केस में, क्योंकि ये चार लोग 13 जून की रात को घर पे थे सुशांत के, समझ रहे हो, कोई और बॉडीगार्ड नहीं था, ये चार लोग थे। सीसीटीवी तो हमें नहीं दिखा रहे, सीसीटीवी का वीडियो मैंने डाल रखा है, आप जाके देख सकते हैं सीसीटीवी के बारे में पूरी नॉलेज। लेकिन अब ये चार लोग उस घर में थे, इन चार लोगों ने सीबीआई को क्या बताया ये मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। ये चार लोगों ने क्या क्या बताया ये भी बताने वाला हूं। लेकिन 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 इन चार लोगों की बातों के बाद भी सीबीआई ने क्यों नहीं एक्शन लिया ये भी इस वीडियो में बताने वाला हूं। अंत तक जरूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले हाथ जोड़ के एक रिक्वेस्ट है, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले, क्योंकि किसी भी वक्त एक ऐसा वीडियो आ सकता है जिसमें दुनिया हैरान हो जाएगी और वो वीडियो डिलीट किया जाएगा। ये मुझे भी मालूम है, आपको भी मालूम है, किसके थ्रू वो किया जाएगा ये आपको मालूम है, क्योंकि बहुत बहुत खतरनाक लोग पीछे पड़े हैं। लेकिन चलो, <clears throat> मैं जिंदा हूं अभी तक और जिंदा जब तक हूं तब तक sushant singh rajput का नाम लेते रहूंगा, उसके इंसाफ के लिए आवाज लड़ते रहूंगा, ये तो मेरा प्रण है, मैं आपको बोल रहा हूं अभी से। लेकिन दूसरी बात ये करता हूं यहाँ पे कि दीपेश सावंत, सबसे पहले आपको बता देता हूं इनके सीबीआई के स्टेटमेंट, उससे पहले एक चीज और बता देता हूं। दीपेश सावंत कहाँ है पता है आपको? सारा अली खान के घर पे। नहीं नहीं, दीपेश सावंत कहाँ है आपको पता है? दीपेश सावंत, दीपेश सावंत पता है आपको कहाँ है? दीपेश सावंत है फराह खान। दीपेश सावंत पता है आपको कहाँ है आजकल? दीपेश सावंत काम कर रहा है फरहान अख्तर के घर पे। नीरज कुक पता है कहाँ पे आजकल? नीरज कुक है सारा अली खान के घर पे। पहले दोनों का बताता हूं, बाकी दूसरे दोनों का। दीपेश सावंत फरहान अख्तर के घर पे, फरहान अख्तर की wife Shibani Dandekar, Shibani Dandekar the best friend of Rhea Chakraborty. हो गया, ये रिया की तरफ से है, जो रिया बोल रही थी वो गलत है। दूसरा, दूसरा बताता हूं इन चारों के स्टेटमेंट क्या है वो भी बताता हूं, उसके ऊपर सीबीआई ने एक्शन क्यों नहीं लिया वो भी बताता हूं, लास्ट तक देखो आपको समझ में आएगा सारी चीजें। दूसरा, नीरज कुक सा, सा, सारा अली खान के घर पे है, लेकिन सारा अली खान और रिया चक्रवर्ती, श्रद्धा कपूर, ये एक ऐसी पार्टी में थे जो वेडिंग पार्टी थी किसी bollywood वाले की, जिसके वेडिंग पार्टी में थे, वहां पे इन लोगों ने ड्रग्स मंगवाई थी, ये व्हाट्सएप चैट के जरिए आया था, ड्रग्स ली नहीं थी क्योंकि वो पार्टी बाद में थी और पहले ही ये लोग पकड़े गए थे और बाद में व्हाट्सएप चैट के जरिए इनको सजा नहीं हुई। ये एनसीबी और सीबीआई ने निकाला था। एनसीबी की चैट, एनसीबी ने जो चैट ली थी उसमें जाहिर हुआ था, मतलब रिया और सारा भी दोस्त थे, और रिया और सारा जब दोस्त थे तो रिया ने ही तो प्लान बोला होगा नीरज कुक को जा इधर काम कर, तो दूसरा रिया हुआ। अब बात करते हैं सिद्धार्थ पिठानी की, सैमुअल मिरांडा की बाद में बताऊंगा। सिद्धार्थ पिठानी की शादी हो गई थी, एक साल वो अपनी बीवी से अलग था क्योंकि जेल में था, और उसके बाद बाहर निकलते ही भाई हनीमून पे चला गया, बच्चे भी हो गई एक, और उसके बाद उसका नाम बोलते हैं, मुझे नाम नहीं पता उसका, लेकिन बोलते हैं लोग ऐसा कि रिया रखा है। अब नाम मैं, मैं, मैं उसके घर का मेंबर थोड़ी ना हूं जो मुझे चल, पता चलेगा, लेकिन हाँ ये बात है कि उसके जो क्लोज के लोग हैं उन्होंने मुझे ये बताया कि ऐसा रिया नाम रखा है, अब क्यों पता नहीं, लेकिन सिद्धार्थ पिठानी वो है जिसने रिया को सपोर्ट किया था। हम्म, अब आप बताइए, ये भी रिया की तरफ से। सैमुअल मिरिंडा आज काम कर रहा है एज ए मैनेजर, जो दिशा सालियान की पोस्ट थी। आज दिशा सालियान जिस पोस्ट पे होनी चाहिए थी उस जगह सैमुअल मिरिंडा काम कर रहा है। मतलब कौन एजेंसी, कौन एजेंसी मतलब आप समझ जाओ सारी चीजें, आप बड़े होशियार हो आप। कौन एजेंसी का मालिक, आ, उसका नाम था बंटी सचदे। बंटी सचदे रिया चक्रवर्ती के साथ देखा गया था। ये चारों लोगों का कनेक्शन रिया चक्रवर्ती के साथ है। और बताइए, अब मैं बताता हूं इन चारों के स्टेटमेंट। जब ये चारों लोग रिया चक्रवर्ती के साथ है तो रिया के खिलाफ तो गवाही नहीं देंगे, लेकिन ये चारों लोग हार्डकोर क्रिमिनल भी नहीं है। और सीबीआई जैसी जब एजेंसी आती है तो सच निकालना पड़ता है, और सीबीआई सच निकालती है, लेकिन सीबीआई सच दुनिया को नहीं बताती, सीबीआई सच नेताओं को बताती। तो इन्होंने पूरी की पूरी इनके चारों के स्टेटमेंट नेताओं को बताए, ऐसे ऐसे हुए। अब हाईकोर्ट की तरफ से नेताओं और सीबीआई भी ऑफकोर्स सब जानती है कि सारे पक्के सबूत देने पड़ेंगे, क्योंकि इनको कोर्ट में सबूतों के साथ वो 302 का केस फाइल करना पड़ेगा। लेकिन वो फाइल तब होगा जब ये नेता परमिशन देंगे। अगर नेता नेता दोस्त हो गए तो फिर तो इंसाफ मिलने से रहा। लेकिन अब सीबीआई के स्टेटमेंट में क्या लिखा है, नीरज कुक ने पहले ही स्टेटमेंट में सही लिखा। दीपेश सावंत थोड़ा हार्डकोर है, उसको थोड़ा टाइम लगा, लेकिन सीबीआई है वो, समझ रहे हो। मुंबई पुलिस ऐसी है तो सीबीआई कैसी होगी सोचो। दे दबा दे, दे डंडे मार के लेगी मुंबई पुलिस, लेकिन बेगुनाह को भी मारती है, लेकिन सीबीआई सही लोगों को पकड़ती है और सही लोगों को पीट के बराबर निकाल लेती है। तो दीपेश सावंत को थोड़ा टाइम लगा, क्योंकि आप आज भी रिपब्लिक का चैनल का देख लो, तीन घंटे नीरज कुक बैठा था, लेकिन दीपेश सावंत सात घंटे अंदर बैठा था। ठीक है, अब सिद्धार्थ पिठानी की बात, सिद्धार्थ पिठानी ने तो पहले ही दिन सब कुछ सच सच बोल दिया सीबीआई के सामने, क्योंकि पिठानी के अंदर इतना हिम्मत नहीं है और वो एजुकेटेड भी है, तो इतनी हिम्मत नहीं कि उसको ये करे। सैमुअल मिरिंडा ने पहले ही सच बता दिया, क्योंकि उसको पता है यहाँ झूठ नहीं बोला जा सकता। तो ये चारों की चार्जशीट में सच निकल के आ गया है, लेकिन अब ये सामने क्यों नहीं आ रहा है? मैंने आपको इसका रीजन बताया कि 302 फाइल करने के लिए पूरे के पूरे सबूत के साथ कोर्ट में साबित करना पड़ता है, क्योंकि सीबीआई मुंह के बल गिर जाएगी, क्योंकि ये ऐसा सुशांत का केस है जहां पे बहुत ज्यादा लोग जुड़े हुए थे। कोरोना का साला मामला तीन महीने से ज्यादा नहीं चला, लेकिन सुशांत का मामला न्यूज चैनल पे चार महीने से ज्यादा चल गया। तो ये इतना हाईलाइटेड केस, इतने जितनी ज्यादा पॉलिटिक्स खेली गई है, इसमें जितनी ज्यादा चीजें हुई है, इसमें ज्यादा बड़े लोग हैं, तो कोर्ट में उतने ज्यादा पावरफुल भी होने चाहिए। तो तीन सौ दो का केस फाइल होने के पहले ये सारी चीजें हैं, लेकिन मैं आपको ये गारंटी देता हूं कि तीन सौ दो का केस अगर फाइल होगा भी तो फाइल होने के पहले ये नेता लोग इन लोगों को बोल देंगे कि भाई तू देश छोड़ के भाग जा। तो ये सारे क्रिमिनल देश छोड़ के भागेंगे और फिर तीन सौ दो का केस पब्लिक के लिए बता देंगे। लेकिन ये बात जरूरी है कि हमारे देश से वो लोग क्रिमिनल निकल जाएंगे, तो हमारे देश में दूसरा सुशांत मारा नहीं जाएगा, ये हो जाएगा। लेकिन दूसरे देश में, दूसरे दूसरे देश में तो तुम कॉमन आदमी को हाथ नहीं लगा सकते, सुशांत को कहां से, सुशांत जैसे सेलिब्रिटी को कहां से लगाओगे?
आप पाकिस्तान पाकिस्तान भाग गया तो पता नहीं, वहां तो होता रहता है सब, लेकिन कोई अच्छे देश में जाओगे और ये लोग पाकिस्तान में रह सकते हैं क्या? इनके औकात <laughs> वहां में वहां नहीं रह सकते। ये लोग शायद यूएस यूएस में रह ले, क्योंकि पैसे तो अरबों खरबों इनके पास, लेकिन वहां 302 का सजा इनको इंडिया में बड़ा मुश्किल है, क्योंकि बहुत ही मुश्किल है। लेकिन फिर भी ये अगर इंडिया में रहना चाहे तो पता नहीं, बाकी पॉलिटिक्स का कोई भरोसा नहीं है, कभी भी किसी के दोस्त बन जाते, कभी भी दुश्मन। अब लास्ट में आपको ये बताता हूं कि ये चारों लोग कब पकड़े जाएंगे। ये तब सारे सबूत मिलने के बाद इनको अरेस्ट किया जाएगा, फिर सारी चीजें होगी। आपको इस सब के पूरे मामले में, क्योंकि ये चीजें और कोई नहीं बता सकता मेरे अलावा, ये गारंटी है। लेकिन इसके बाद आपको इस पर कुछ भी अगर इस बारे में कहना हो तो कमेंट बॉक्स पूरी तरह से आपके लिए खुला है, कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। Thank you so much for watching me. धन्यवाद। Justice for sushant singh rajput.